Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी में जाएंगे, इस बात की खबर चल रही है। तो नीतीश कुमार के पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इस बात की पुष्टि कर रहे हैं कि नहीं नहीं, Nitish Kumar कहीं नहीं जाएंगे। और भारतीय जनता पार्टी ने तो उनके पीठ में छुरा घोंपा है, तो वो तो अब जाएंगे ही नहीं जाएंगे। यानी ललन सिंह को अब इस बात का डर सता रहा है कि कहीं Nitish Kumar का मन बदल तो नहीं रहा है। Lalan Singh भी अब इस बात पर विचार करने लगे हैं कि क्या वाकई में Nitish Kumar का मन डोल रहा है, कहीं फिर से वो भारतीय जनता पार्टी में तो नहीं चले जाएंगे। और अगर Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी में जाते हैं तो ललन सिंह को क्या नुकसान होगा और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को क्या नुकसान होगा, विस्तार से आपको समझाएंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि Nitish Kumar का मन डोल रहा है। Nitish Kumar अब ये बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लिए उनके दिल में प्यार फिर से उमड़ रहा है। वो चाहते हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ फिर से चले जाएं। और उसके बाद उनके कहने के बाद उनके बेहद करीबी विजय चौधरी जो हैं वो भी कहते हैं कि देखिए, हमें हमारी दुश्मनी किसी से नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से हमारी बातचीत होते रहती है। और उसके बाद उनके बेहद करीबी अशोक चौधरी कहते हैं कि Nitish Kumar के लिए सभी जगह के दरवाजे खुले हुए हैं। यानी कि वो एक तरीके से ये समझाते हैं कि हमारे लिए सभी जगह के दरवाजे खुले हुए हैं, कहीं के दरवाजे बंद नहीं है। और जब वो ये सब कह देते हैं तब ललन सिंह की बारी आती है और ललन सिंह कहते हैं कि अरे छोड़िए ना, कौन क्या कह रहा है हम वो नहीं जानते हैं। Nitish Kumar के पीठ में भारतीय जनता पार्टी ने छुरा घोपा है और छुरा घोपने वालों के साथ Nitish Kumar कभी नहीं जाएंगे। हम कह रहे हैं ना, मेरे बात पर विश्वास करिए, Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे। और उसके बाद फिर सम्राट चौधरी की बारी आती है। सम्राट चौधरी कहते हैं कि भाई हम Nitish Kumar को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी कहते हैं कि हम Nitish Kumar को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि इन लोगों को इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? तकलीफ तो इनको होनी चाहिए क्योंकि इनका बेटा उप मुख्यमंत्री बना हुआ है। तकलीफ लालू यादव को होनी चाहिए कि Nitish Kumar पलटी मारेंगे, लेकिन तकलीफ ललन सिंह को हो रही है। ये इसलिए हो रही है कि ललन सिंह जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मैंने बहुत बोला है और अगर Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी के साथ चले जाते हैं तो फिर मेरा राजनीतिक कैरियर जो है वो समाप्त हो जाएगा। मैंने पर्सनली दुश्मनी ले ली है अमित शाह और नरेंद्र मोदी से, तो नरेंद्र मोदी और अमित शाह तो कभी भी हमको आगे बढ़ते हुए नहीं देखना देखेंगे, तो ऐसे में मेरा कैरियर समाप्त हो जाएगा। और उसके बाद फिर आते हैं सम्राट चौधरी पर। सम्राट चौधरी क्यों इतना परेशान है? सम्राट चौधरी का भी सेम कंडीशन है। सम्राट चौधरी भी पर्सनल दुश्मनी ले चुके हैं नीतीश कुमार से, और नीतीश कुमार अपने दुश्मनों को कभी नहीं भूलते। आरसीपी सिंह गवाह, मतलब आप देख लीजिए, उपेंद्र कुशवाहा को देख लीजिए, और उसके बाद न जाने ऐसे कितने नेता हैं जो नीतीश कुमार से दुश्मनी करने का प्रयास किए, राजनीतिक कैरियर जो है वो समाप्त हो गया। और अब सम्राट चौधरी ये देख रहे हैं कि मैंने बहुत टिप्पणी की है नीतीश कुमार के ऊपर, तो अगर नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए तो फिर मेरा राजनीतिक करियर पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा। और अब देखिए आखिर क्या होता है। नीतीश कुमार प्रयास तो कर रहे हैं, नीतीश कुमार ये इशारा भी कर चुके हैं कि भारतीय जनता पार्टी के साथ बहुत जल्द आकर हम सरकार बनाने वाले हैं। और अब आगे देखिए क्या होता है। ललन सिंह का इशारा है कि भैया नीतीश कुमार नहीं जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष का इशारा है कि हम उनको अपने दल में नहीं शामिल करेंगे। और उसके बाद विजय चौधरी जो कि जेडीयू के और नीतीश कुमार के बेहद करीबी हैं, खास करके अगर बात करें तो नीतीश कुमार के इतने करीबी हैं कि नीतीश कुमार आह भी भरते हैं तो विजय चौधरी को पता लग जाता है कि नीतीश कुमार क्या करने वाले हैं, और नीतीश कुमार का अगला कदम विजय चौधरी को पता रहता है। तो विजय चौधरी ने ये बताया है कि नीतीश कुमार के संपर्क में सभी लोग हैं, यानी कि वो एक तरीके से इशारा कर रहे हैं कि हम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ जा सकते हैं। अब आगे देखिए क्या होता है, आगे क्या इसी तरीके से माहौल बना रहेगा और क्या नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के साथ जाएंगे तो फिर ललन सिंह नीतीश कुमार का साथ छोड़ देंगे। आगे देखते हैं क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।